नमश्वार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्वों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं ताईश और 24 नुवंबर के आपके राशी के महा राशी फल के बारे में शबसे पहले दोस्वों जिनका भी इस में बढ़ते रहे हैं या फिर नुश्री है आप शबी को मरतरब से रेर शारी शुप खामनाएं आप दिन दुगनी रात चौगनी तरह के करें तो आई दोस्वों से के शाथ बात करते हैं याश में गरों के जिदिक एशी होंगी क्या क्या योग बनेंगे और इन्हें शबी का शुराब की राशी पर क्या होगा किन-किन चीज़ों को लेकर याश में आपको सावधाने नहोगा और आखिर कौन-कौन श्विकारी आपक सब्सक्राइब करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें दोस्वों वीडियो के अंत में बहुत अच्छे उपाहे जिनिया आपकर किंद्रों को और भी ज्यादा लाब कारी बना पाएंगे उससे पहले दोस्तों आप चैनल पर नहीं है तो दोस्तों चैनल को भी एक होगा किर्शम पत्की चैतर ठी रहेगी और दोसों इस दिन आत्रह नाम का नचत रहेगा वें दोसों दिन योग की बात करें तो शूब नाम का शुबियों उच्डन रहने वाले हैं और राहू कल के शमय दोपार के दो बचकर चोबर मिनट शली कर शाम के चार बचकर पंदरा मिनट रहेगा दोस्तों ध्यान ले आप राहू कल के शमय में कोई भी शूब और महत्मुन कारे को बूल से भी ना करें इसको अगले दिन 24 नौंबर की बात करें तो बुदवार का दिन होगा क्रिशन पचके पंच में तिती रहेगी और दोस्तों धिन पुटशन नाम का नशत रहेगा दोस्तों ये जो शमय है आपको कई तरह की पैस्तुतियों में दोस्तों ये जो शमय है उस और आपका सफलता आपको मिल सकता है उस और आप अपने कदम को आगे बढ़ाने का प्रयाश करें ये जो दिन है आपको सफलता मिलने का दिन रहेगा मैं दोस्तों ये जो शमय आपके नेगेटिव के लेकर बात के तो घर परिवार के सबीस अदस्यों के साथ आपकी मेल जोल बनाई रखने का प्रयाश करें सबका विश्वास जित कर एक दूसरे का सयो की भावना रखते हुए अपने घर के विकास में लग जाएं दोस्तों ये जो समय है इससे दोस्तों आपके घर परिवार में अच्छी समानजस बन सकेगा तदा घर परिवार का विकास हो सकेगा फिवार में इस दोस्तों इंद इंदियों में आपका ध्यान को बिजनस में या परिववर जीतों को दिया गया उधार पेशा वसोलने पर हो सकता है दुस्तों यह जो समय है आपके लिए पुराने धन की वाप्सी के संकेत दे ला है कोई पुराना अट काम भी यशव में आपको सकता है यह मों कामपुरा हो शकता है अपनी जोंगती सिल्था आप यह समय बनाए रखें किसी स्तिति में यह सो मैं है आप एपने लोगों से बस बिलकु料 करें या पिर आपके स्घ्रमने इनसे विया परिशानि पर आप सकती हैं दो यह आप को और चाहा तनाव भी देगा वे दोस्तों यह जो शमय है इन समय को लिलाकर आप कोई भी और वायवारी की जोजना है बिल्कुल ना बनाएं इन दिनों में अगर आपकी करियर को लेकर बात करें तो यह जो शमय है नोकरी में तराव आपकी तरक्वी के लिए एक शकारत्मक से बहुत अच्या सावीत होगा यश्च में आप निविस कर सकते हैं लेकिन उचित सला के बाद यह साब कारें किसी वी जो है किसी पर यश्च में आप जल्दी भरुशा बिल्कुल ना करें इन से बचें नहीं तो आप मुशिवत में भी फस सकते हैं वैस्टों इन दिनों म कुछ मितेरह प्रेमी जरेंव से आपकी बहस भी सकती है दोस्तों इन दोंके बारों का द्यान कि अपसे बहस करने से बचेंग अगर आपके मित्र आप से बह scientists करते हैं तो भी ना भी बिल्कुल ना भूले अपने बड़ों का या जो समय होगा यह समय आप उन्हें चरण असपस करें उन से असरवाद लें वह दोस्तों यह मैं आपका भागे शाली रंग रहेगा नीला और भागे शाली अंक रहेगा पांच दोस्तों इन दिनों में आपके मूड में जो बयांतला लेकर बेचंविक कम कर सकेंगे स्वास का जो है ध्यान रखने की यह में गनेशँ आपको शiv नहीं जाए गिनेज जी का यह सुझाओ है कि आप काम परेकरगरता निश्चित रूप से आपके दिन को और आपको आने वाले दिन को भी शफल और रूपियों की बना सकता है वह दोस्तों इन दिनों में आपकी पारिवरी जीवन की बात तो दोस्तों यश्मी आप प्रीजन क के बीच करीब लाएगा दोस्तों इसा गिनेज जी कहते हैं वह दोस्तों यश्मी आपकी आर्थिक सिद्धी की बात के तो यह श्मी होगा आर्थिक मोर्चे पर दोस्तों आप थोड़ा शावदान रहेंगे हलांकि दोस्तों यश्मी किसी ततकाल आवशक्ता के लिए आप बहुत ज्यादा भूगतान भी कर सकते हैं कुछ भी खरिदने से पहले गनेज जी आपको बाजार की जांच परताल करने की शला देते हैं वह दोस्तों इन दिनों में आपको चुनोती पुर्ण दिन आपके लिए शावित हो सकता है लेकिन यदि आप ततकाल परिणाम की उम वह दोस्तों इन दिनों में दोस्तों आपका परिशे किसी खास इंसान से कराएंगे जो आपकी सोच पर गहरा परवाव डालेगा अतिरिक्त धन को लेकर यसमें रियल स्टेट में निवेस किया जा सकता है दोस्तों अगर आप अपनी घरेलों जुमेदारें को अंदेखा कर सकते हैं आपकी कारिशेतर में अजसे फल पाने के लिए अपने काम के तरीक्यों पर आप गौर करने की आपको जरुत होगी नहीं तो दोस्तों आपकी जो बॉस की नजरों में आपकी नकार्तमक छभी बन सकती है आप उनसे नाराज हो सकते हैं दोस्तों यश्रुमे अगर कई कामों पर पानी फिर सकती है दोस्तों याश में आपको कौन से महत्पुन उपाये को करना चाहिए दोस्तों आपको बदा दे कि बुद्ध दुवार के दिन खड़ी हरे मुंग का किसी भी जरौत में व्यक्ति को दान करें नेमित रूप से शपेद गाय को हरी घांस खिलान किसे स्वागन इस्तिरी को शुआ की शमादान कर देने शी धनलाब के शाहत साथ घर प्रिवार की दोस भी दूर होते ये लत gelir होते ह Also ये इसमें आप इन उपाय को जरूर करें शाती घर की आप मारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, श्राती बेल आइकन को प्रेश कर ले और वीडियो को लाइक करना ना भोले, धन्यवाद